Hello friends, welcome back to the Netset Corner YouTube channel. दोस्तों आज वीडियो में हम लोग एक नया टॉपिक इंट्रोड्यूस किए हैं, नया टॉपिक शुरू करेंगे, वो है दोस्तों देख सकते हैं नया पेपर Political Geography से हम लोग जो है टोटल 50 क्वेश्चंस देखेंगे और इसमें देखेंगे 25, फर्स्ट सेट ऑफ 25 क्वेश्चन देखेंगे और पार्ट टू में देखेंगे 26 से लेकर 50 तक जो है क्वेश्चंस देखेंगे। और दोस्तों बहुत सारे कैंडिडेट्स स्टूडेंट्स मुझे पूछ रहा था कि आपका क्वालिफिकेशन क्या है, आपने कब क्वालि-, क्या क्वालिफाई किए हैं, जीआरएफ है कि नहीं, ये सब पूछ रहा था, इसलिए मैं यहाँ पर देखिए फर्स्ट टाइम यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ। तो मैं आपको बता दूँ मेरा जीआरएफ है, 2018 में मेरा जीआरएफ हुआ और डब्ल्यूबी सेट भी क्वालिफाइड हूँ, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर देखिए इस लेक्चर का दोस्तों PDF फाइल और मॉक टेस्ट दोनों अवेलेबल है, दोस्त दोनों आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। Question number 1, who is called father of political geography? Father of political geography किसको बोला जाता है? आंसर हो जाएगा फ्रेडरिक रैटजेल। फ्रेडरिक रैटजेल बहुत ज़्यादा फेमस है due to the his concept Lebensraum, living space. इसका माने है लिविंग स्पेस। इसमें इन्होंने बताया है कि स्टेट जो है एक ऑर्गेनिज्म की तरह है, it must either grow और डाई। इन्होंने बताया कि स्टेट जो है अपने आप जो है अपना जो बाउंड्रीज है, ठीक है, सपोज कीजिए इंडिया जो स्टेट है, एक कंट्री है, वो कंट्री क्या करेगा, दूसरे स्टेट को भी जो है कब्जा करने का कोशिश करेगा। पिछले इसमें प्रीवियस ईयर्स में, प्रीवियस ईयर्स नहीं, ओल्ड एज में क्या होता था, जैसे सब डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज क्या करता था, वार लड़ाई कर, कर रहा था और दोस्तों दूसरे कंट्रीज को कब्जा कर रहा था ना। तो यही इसने बात किया था लेवेंसरिंग कंसेप्ट में। इन्होंने बताया कि ग्रो करेगा नहीं तो ये मर जाएगा, एक जैसा कभी भी नहीं रहेगा, क्या नेवर स्टैंड स्टिल, मतलब यहाँ इसका माने है एक जैसा नहीं रहेगा, ठीक है। स्टेट क्या होगा, ग्रो होगा नहीं तो मर जाएगा। इसका कंसेप्ट दोस्तों देखिए लेवेंसरूम लिविंग स्पेस, इन्होंने स्टेट को ऑर्गेनिक स्टेट बताया, ठीक है। और दोस्तों ये जो आपको बता दूं ये जर्मन जियोग्राफर है और एथनोग्राफर भी है, और एथनोग्राफर है इसलिए दोस्तों इन्होंने देखिए एंथ्रोजियोग्राफी वॉल्यूम 1, ठीक है, वॉल्यूम 1 दिया था 1882 में, और इसमें दोस्तों एनवायरमेंटल डिटर्मिनिस्टिक अप्रोच को अपनाया, ठीक है, फोकस ज़्यादा किया था डिटर्मिनिस्टिक अप्रोच को। देन सेकंड जो वॉल्यूम आया था एंथ्रोजियोग्राफी, इसमें देखिए स्यूडो पॉसिबिलिस्टिक अप्रोच को ज़्यादा फोकस किया था, ठीक है। लेकिन पॉसिबल जो, जो अप्रोच है दोस्तों इसको नहीं अपनाया गया, ये थोड़ा बहुत जो है अप्रोच था, ठीक है, पॉसिबिलिस्टिक। इसमें दोस्तों मैन का जो इफेक्ट नेचर के ऊपर इन्होंने ज़्यादा दिखाया था, और इसमें दिखाया था डिटर्मिनिस्टिक अप्रोच में नेचर का इफेक्ट मैन के ऊपर कैसा होता है, ठीक है।
और देखिए यहाँ पर इन्होंने एक किताब भी यानी बुक पब्लिश किया था पॉलिटिक्स ज्योग्राफी 1897 पे, और इनका एक और बुक है वोल्कर कुंडे, 3 वॉल्यूम है इसका। इस बुक का देखिए 1885 में एक वॉल्यूम आया था, देन 86 में, देन 1888 में एक आया था, ठीक है। ये इनका याद रखिएगा, फ्रेडरिक रेटजल का बहुत सारा इंपॉर्टेंट जो है यहाँ पर कंसेप्ट हम लोग देखा। अब देखते हैं next question, who coined the term geopolitics. Geopolitics term किसने टर्म कॉइन किया था, किसने दिया था ये टर्म? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा जेलिन, ठीक है, option number C is the correct answer. तो रुडोल्फ जेलिन ने 1899 में फर्स्ट टाइम ये जियोपॉलिटिक और जियोपॉलिटिक्स ये टर्म दिया था, और फादर ऑफ जियोपॉलिटिक्स बोला जाता है हाउसहोफर। दोस्तों मैं आपको बता दूं हाउसहोफर जो है इन ये इनके जो है बहुत सारे कंसेप्ट जैसे कि पॉलिटि जियोपॉलिटिक, ठीक है, और ये ये कंसेप्ट हो गया। फिर और भी बहुत सारे कंसेप्ट देखिए रेटजल का, जैसे कि ऑर्गेनिक स्टेट, लेबेंसराउम, ये सब कंसेप्ट को ज़्यादा जो है पॉपुलराइज किया था कार्ल हाउसहोफर ने। कार्ल हाउसहोफर की ये सब जो है पॉपुलराइज कंसेप्ट की वजह से दोस्तों जो हिटलर है, हिटलर ने बहुत सारा वॉर छेड़ दिया। बेसिकली जो वर्ल्ड वॉर 1 एंड 2 है बेसिकली हाउसहोफर जी के लिए ही हुआ था, ठीक है। मेन जो रीजन था हाउसहोफर का वर्क ऑफ जियोपॉलिटिक, ओके, याद रखिएगा दोस्तों। Next question, question number third, whose portrayal epitomize the relationship of political geography to uh, foreign policy. दोस्तों यहाँ पर पूछा गया कि इसका वर्क जो है रिप्रेजेंट करता है द, किसके ऊपर, the relationship of political geography to foreign policy, okay. तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा आपका option number A, that is Karl Haushofer. Karl Haushofer का वर्क देखिए political geography to foreign policy. Then next question, question number 5, Carta Marina is. Carta Marina दोस्तों एक प्रकार का मैप है दोस्तों, याद रखिएगा, ये मैप ऑफ अमेरिका। यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर सी पे द मैप, ये map of America prepared by Waldseemüller, okay. तो यहाँ पर देख सकते हैं कि वाल्डसीमुलर जो है German cartographer and humanist scholar है, जिन्होंने ये मैप प्रिपेयर किया था अमेरिका का, ठीक है। देखिए next question, question number 6, organic theory of state was propounded by. Organic theory दोस्तों अभी पिछले क्वेश्चन में, फर्स्ट क्वेश्चन में देखा कि ये रेटजल का है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सेवन में चलते हैं। Next question, question number seven, who wrote the book known as the World Political Geography? World Political Geography book दोस्तों लिखे हैं, इसका ऑथर है जी ई पी आर सी का, ठीक है। Question number eight, the relationship among power structures, the environment and economic inequalities is term is. दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा पॉलिटिकल इकोलॉजी। पॉलिटिकल इकोलॉजी में दोस्तों सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल जो है और एनवायरमेंटल बहुत प्रकार का दोस्तों यहाँ पर चैलेंजेस और इश्यूज को हाईलाइट किया जाता है पॉलिटिकल इकोलॉजी में, ठीक है। यहाँ पर देखिए पावर यानी पॉलिटिकल, एनवायरमेंटल, इकोनॉमिक इनइक्वालिटी सब कुछ के बारे में दोस्तों यहाँ पर चैलेंजेस और इश्यूज जो है हाईलाइट किया गया है। इसमें रिलेशनशिप को दोस्तों स्टडी किया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा पॉलिटिकल इकोलॉजी। और गैरीमेंडरिंग क्या है दोस्तों? गैरीमेंडरिंग में क्या होता है, वोटिंग जब होता है किसी भी डिस्ट्रिक्ट में या किसी स्टेट में, तो दूसरे स्टेट, ठीक है, पॉलिटिशियंस क्या करता है, किसी भी पार्टी को, वन पार्टी को, सपोज कीजिए एक पार्टी उसको पसंद आता है किसी, किसी भी पार्टी से, जो, जो भी पॉलिटिशियन है, ठीक है, उसको सपोर्ट करने के लिए क्या करेगा, वोटिंग जो आपका बाउंड्रीज है, ठीक है, उसको मैनिपुलेट करेगा दोस्तों, ठीक है, manipulating the voting districts boundaries, याद रखिएगा। इसमें गैरीमेंडरिंग में होता है। इसमें क्यों करते हैं, ताकि आ, किसी भी एक पार्टी को ज़्यादा फायदा हो जाए, ठीक है, फेवर करने के लिए ये सब किया जाता है। इको टूरिज्म तो आपको सबको पता है कि ये टूरिज्म रिलेटेड है, ताकि एनवायरनमेंट जाके सस्टेनेबल जो आपका एनवायरनमेंट जो टूरिज्म होता है विथ नेचर, तो ये हम यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे। और कल्चरल डिफ्यूजन क्या है, कल्चरल डिफ्यूजन माने spreading the cultures of different cultures, जैसे कि आपका फूड हैबिट, ये लैंग्वेज, ये सब चीज़ें जो है आपका स्प्रेड हो रहा है, म्यूजिक, ये सब ये कल्चरल डिफ्यूजन आपको पता है। तो इसका दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा पॉलिटिकल इकोलॉजी। तो यहाँ पर स्क्रीन शॉट भी ले सकते हैं। और दोस्तों गैरीमेंडरिंग दोस्तों याद रखिएगा, गैरीमेंडरिंग क्वेश्चन में आया है, बहुत सारे क्वेश्चन में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में देखे हैं, डब्ल्यू बी सेट में भी पूछा गया है और डिफरेंट स्टेट्स में जितने भी सेट होता है उसमें भी पूछा गया है ये क्वेश्चन। तो देखिए यहाँ पर गैरीमेंडरिंग क्या है, gerrymandering is when politicians manipulate voting district boundaries to favour one party over another, okay, ये याद रखिएगा। देन नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पर इको टूरिज्म और कल्चरल डिफ्यूजन दिया गया है। Question number nine, which of the following statements is not true about state? State की रिगार्डिंग कौन सी स्टेटमेंट जो है यहाँ पर ट्रू नहीं है, यानी इनकरेक्ट है। तो यहाँ पर देखिए स्टेट का it has a culture and social base, okay, ये तो राइट है। Then territorial base and it claims internal sovereignty, ये भी सही है। It claims sovereignty in external external relations, दोस्तों इसका जो है आंसर ये ऑप्शन सही नहीं होगा, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ओके।
तो यहाँ पर देखिए दोस्तों next question, question number 10, quasi federal form of government is found in. Quasi federal form of government तो इंडिया में ही मिलता है, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा इंडिया। फिर इंडिया में क्या है, फेडरल टाइप ऑफ गवर्नमेंट है, लेकिन यहाँ पर देखिए पूछा गया है क्वासी फेडरल, क्वासी फेडरल भी इंडिया का ही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो है फेड पूरे तरीके से जो है फेडरल स्टेट नहीं है। यहाँ पर देखिए यूनिटरी स्टेट है और फेडरेशन दोनों चीज़ है यहाँ पर, ठीक है। और देखिए यहाँ पर it combines the features of a federal government and the feature of unitary government. It is regarded as the semi federal state और quasi federal state as described by K C Wheare. और देखिए the Supreme Court of India also describes it, it is a federal structure with a strong bias towards the center. Okay, the next question, question number 11, a primary differentiation between a state and nation is that. Primary differentiation यानी डिफरेंस क्या है स्टेट और नेशन के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा कि स्टेट जो है आपका पॉलिटिकल एब्स्ट्रैक्ट है, यहाँ पर पॉलिटिकल यानी लीगल मैटर यहाँ पर आता है स्टेट में। और नेशन में क्या होगा, नेशन है दोस्तों इज ए ह्यूमन ग्रुप, यहाँ पर ये नेशन में एक पॉपुलेशन का ग्रुप होता है, ठीक है। और ये जो स्टेट है दोस्तों एक पॉलिटिकल चीज है, ठीक है, पॉलिटिकल एंड लीगल थिंग्स। यहाँ पर देखिए दोस्तों differentiation, difference between the state and nation. तो स्टेट क्या है, State is an independent political entity with clear geographic boundaries. यहाँ पर देखिए जियोग्राफिक बाउंड्रीज होगा स्टेट में, किसी भी स्टेट में हम लोग जैसे इंडिया इज ए स्टेट तो इंडिया का भी तो बाउंड्री है, ठीक है। और इंडिपेंडेंट क्या है, पॉलिटिकल एंटिटी भी है, ठीक है। और नेशन क्या है, a nation is a large population that shares the same culture, language, tradition and history. तो स्टेट सेकेंड डिफरेंस देखिए, स्टेट में क्या होगा, it refers to a territory. State दोस्तों एक टेरिटरी को रिफर्स किया जाता है और नेशन को, नेशन में दोस्तों ग्रुप ऑफ पीपल को रिफर किया जाता है, ठीक है। इसमें एक फिक्स्ड टेरिटरी रहेगा और इसमें कोई भी फिक्स्ड टेरिटरी नहीं है, does not have a fixed territory. और it is a legal and political entity, it is socio cultural entity. Okay, I think आपको ये डिफरेंशिएशन पसंद आया है। अब चलते हैं next question, question number 12। Who among the following political scholars appealed in 1949 for a more geographical political geography? किसने दोस्तों अपील किया था उन्नीस सौ उनचास सन में for a more geographical political geography? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा Richard Hartshorne. Option number A is the correct answer.
तो देखिए यहाँ पर रिचर्ड हर्सन का दो मोनुमेंटल वर्क, दो तो नहीं एक ही है, इसको ही इन्होंने मॉडिफाई किया था, नेचर ऑफ ज्योग्राफी। ये आया था दोस्तों 1939 पे, उन्नीस सौ उनतालीस। देन इसके बाद उन्नीस सौ बावन सन में दोस्तों 1952 में इसी बुक को दोस्तों दोबारा देखिए इस नाम से इन्होंने पब्लिश किया था, perspective on the nature of geography. Okay, अब चलते हैं next question, question number four thirteen, which of the following significantly weaken the strength of Mackinder geopolitical heartland theory? तो मैकिंडर का जियोपॉलिटिकल जो हार्टलैंड थ्योरी है, कौन सी चीज यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए, चारों में से कौन सी ऑप्शन जो है स्टेटमेंट सबसे ज्यादा कौन सी रीजन जो है वीक कर दिया था, ठीक है। मैकिंडर का जो स्ट्रेंथ था पॉलिटिकल जियोपॉलिटिकल थ्योरी का, हार्टलैंड थ्योरी का, तो कौन सी चीज जो है ज्यादा वीक कर दिया था, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, ascendance of United States international influence after World War Two. World War Two की बात जो है इंटर यूनाइटेड स्टेट्स जो है दोस्तों उसका जो है इंटरनेशनल इन्फ्लुएंस ज़्यादा जो इसका प्रभावित ये है इन्फ्लुएंस है, ठीक है, वो ज़्यादा हो गया था, ठीक है, इन्फ्लुएंस बढ़ गया था। देखिए एसेंडेंस यानी rising of United States influence after World War Two, तो ये सबसे ज़्यादा जो है इसको वीक कर दिया था मैकिंडर का जो जियोपॉलिटिकल आपका हार्टलैंड थ्योरी है उस थ्योरी को। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, question number 14, who propounded the theory of heartland in political geography? तो इसको ये क्वेश्चन सबको पता है, ये मैकिंडर का है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अगर आपने मैकिंडर का थ्योरी अभी तक नहीं देखे हैं, हमारा जो है इस चैनल पे ऑलरेडी डिस्कस किए हैं, तो यहाँ पर आई बटन में देख लीजिएगा। Political Geography के जो सिक्स नंबर पार्ट में थ्योरीज रिलेटेड हमने वीडियो पब्लिश किया था, उसमें हम लोग Political Geography का मैकिंडर और स्पाइकमैन की जो है थ्योरी डिस्कस किए थे और ज्योग्राफिकल थॉट की बहुत सारे अप्रोचेस देखे थे, ठीक है। आप लोग जरूर देख लीजिए ये वीडियो। यहाँ पर देखते हैं question number 15, Mackinder was the professor of which subject at London University? तो लंदन यूनिवर्सिटी में कौन सी सब्जेक्ट का प्रोफेसर था दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा geography. Option number D is the correct answer. Next question, question number 16, कहाँ गए एक मिनट।
In 1990 Mackinder, uh, Mackinder renamed his pivot area as Heartland in famous book. देखिए 1919 में इन्होंने क्या किया था मैकिंडर जी ने, इनका जो फेमस एरिया था, ठीक है, जो हार्टलैंड एरिया था दोस्तों, ये पिवोट एरिया को दोस्तों नाम दे दिया था हार्टलैंड। तो कौन सी बुक में? तो दोस्तों ये था option number C democratic ideals and reality. दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option number C the democratic democratic ideals and reality. याद रखिएगा दोस्तों, ये क्वेश्चंस बहुत बार पूछा गया है UGC NET के एग्जाम में, ठीक है। मैकिंडर का तीन बुक है टोटल, यहाँ पर देखिए जो एग्जाम में पूछा जाता है, एक है आपका डेमोक्रेटिक आइडियल्स एंड रियलिटी, यहाँ पर सब एक हो गया है, एक यहाँ पर दो होगा, ये तीन होगा, ठीक है। तो democratic ideals and reality, then second में देखिए the geographical pivot of history 1904, और एक देखिए round world and the winning of the peace Mackinder ji का है, ये तीनों book. Next question, question number 17, the round world and winning of peace 1943 1943 was written by Mackinder. दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मैकिंडर। अभी तो हम लोग देखा इनका बुक, यही क्वेश्चंस आ गए यहाँ पर। Next, the Mackinder heartland theory is based on in which projection? Mackinder theory दोस्तों ये मर्केटर प्रोजेक्शन के ऊपर बेस्ड था। Option number D is the correct answer, that is Mercator projection. Question number 19, the Mackinder theory of heartland the country India is lies on. तो मैकिंडर का जो हार्टलैंड थ्योरी है तो इसमें कंट्री ऑफ इंडिया यानी इंडिया कौन सी क्रिसेंट में आएगा, कौन सी एरिया में आएगा? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा इनर क्रिसेंट। इनर क्रिसेंट में दोस्तों वर्ल्ड आइलैंड आता है, तो वर्ल्ड आइलैंड में कौन से कौन से कंटिनेंट आता है? Europe, then Africa, then Asia, सब कुछ यहाँ पर ही आता है। तो दोस्तों एशिया में इंडिया आ जाएगा, तो ये इनर क्रिसेंट हो जाएगा। अब देखते हैं next question. Next question, question number 20, who was the author of geography of peace? दोस्तों जियोग्राफी ऑफ पीस ये जो बुक है दोस्तों 1944 में स्पाइकमैन जी ने दिया था। इन हिज थ्योरी, इस बुक में दोस्तों इन्होंने एक थ्योरी दिया था, that is that is दोस्तों rimland theory. Okay, the next question, question number 21। दोस्तों यहाँ पर स्कॉलर्स दिए गए हैं और ग्लोबल स्ट्रेटेजिक व्यू, यानी कौन सी स्कॉलर जो है कौन सी पावर के ऊपर, बेसिस ऑफ पावर जो होता है ना, जैसे लैंड पावर, मैकिंडर का जो लैंड पावर के ऊपर जो है थ्योरी बेस्ड था, देन स्पाइकमैन की सी पावर के ऊपर बेस्ड था। तो यहाँ पर बेसिकली वही क्वेश्चन पूछा गया है, डिफरेंट स्कॉलर डिफरेंट जो है व्यू दिया था। तो यहाँ पर हम लोगों को मैच करना होगा। ओके, तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट जो देखिए सरभर्सकी जो है, ये एन पी सरभर्सकी, ये स्कॉलर दोस्तों एयर पावर के ऊपर इन्होंने व्यू दिया था अपना air power. Okay, then Mackinder obviously ये लैंड पावर है, सबको पता है। स्पाइकमैन का हो जाएगा, यहाँ पर थ्योरी दे दिया है, ठीक है, रिमलैंड थ्योरी। तो स्पाइकमैन का दोस्तों यहाँ पर देखिए इनका भी सी पावर के ऊपर ही दोस्तों इसका थ्योरी जो है सी पावर के ऊपर बेस्ड है। लेकिन यहाँ पर देखिए महान, देखिए ए टी महान, आर्थर महान भी है दोस्तों, तो ए टी महान का भी दोस्तों जो आपका व्यू था ये सी पावर के ऊपर ही बेसिस था, ठीक है। और इस ये जो रिमलैंड थ्योरी दिए हैं ये तो स्पाइकमैन ने दिए हैं, तो ये महान जी ने तो नहीं दिए हैं। तो दोस्तों इसका आंसर डी वाला हो जाएगा ए, ठीक है, सी पावर। और स्पाइकमैन का क्या हो जाएगा, रिमलैंड थ्योरी। यहाँ पर कंफ्यूजन करने के लिए यहाँ पर दिए हैं। UGC NET के एग्जाम में इसी तरीके की क्वेश्चन दिया जाता है कि तीन यहाँ पर देखिए पावर दे दिया, एक थ्योरी दे दिया, ठीक है। हम लोग यहाँ पर पावर के हिसाब से चल रहे हैं, तो अगर स्पाइकमैन को हम लोग सी पावर दे देते, यहाँ पर अगर ये सिलेक्ट कर लेते तो ये आंसर गलत हो जाता, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको ध्यान से आपको लगाना है, ठीक है, UGC NET के एग्जाम में। तो यहाँ पर दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option number A three four two one. अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो यहाँ पर देख लीजिए एक बार, सर्भरस की तो हो गया एयर पावर, मैकिंडर का लैंड पावर, स्पाइकमैन का भी सी पावर है और महान जी का भी सी पावर। सी पावर यानी ओशियन पावर, ठीक है। अगर आपका ओशियन पावर है तो आप, आप जो है कंफ्यूज मत होना, ठीक है। यहाँ पर ओशियन भी लिखा होगा, यहाँ पर मैरीटाइम भी लिखा होगा, मैरीटाइम माने भी जो ओशियन ही है, ठीक है, यानी सी है, ठीक है, ये याद रखिएगा। Next question, question number 22, who proposed the concept of geopolitics based on ocean power. देखिए जियोपॉलिटिक्स ये कंसेप्ट दोस्तों किसने ओशियन पावर के ऊपर जो है बेसिस बेस्ड था, तो यहाँ पर देखिए, तो दोस्तों यहाँ पर जियोपॉलिटिकल टर्म दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा ए टी महान जी का, ठीक है। तो इस, इसमें दोस्तों स्पाइकमैन भी हो सकता था, लेकिन फास्ट जो टर्म इन्होंने इन्होंने दिए हैं, ये जो आपका ओशियन पावर यानी पावर का जो डिवीजन है कि थ्योरी, अपना जो कंसेप्ट है, अपना जो आइडिया है, ये कौन सी चीज़ के ऊपर जो है, कौन सी पावर के ऊपर बेस्ड होगा, ये कंसेप्ट आर्थर महान ने ही दिया था, ठीक है, फर्स्ट टाइम, ये याद रखिएगा, इन्होंने फर्स्ट टाइम दिया था। इनका एक बुक है दोस्तों, याद रखिए, the influence of sea power upon history, the influence of sea power, sea power upon history, आप ये याद रखिएगा, ठीक है। इनका ये जो बुक है दोस्तों एटीन नाइन्टी में आया था, ठीक है। इस बुक में ही इन्होंने बताया कि जो है आपका ये फर्स्ट टाइम एक्चुअली ये टर्म कॉइन किया था, ये आपका ये कंसेप्ट जो है ओशियन पावर यानी सी पावर और लैंड पावर के ऊपर किसके ऊपर बेस्ड होगा, फर्स्ट टाइम इन्होंने ही इंट्रोड्यूस किया था ये टर्म, ठीक है। तो इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा आपका ए टी महान, ओके।
तो यहाँ पर उनका बुक का भी नाम भी दिया गया है, यहाँ पर देख लीजिए, the influence of sea power upon history 1890। Next question, question number 23, what is gerrymandering. तो गैरीमेंडरिंग क्या है दोस्तों? गैरीमेंडरिंग हम लोग ऑलरेडी एक बार डिस्कस कर चुके हैं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option number C, it is a practice intended to establish a political advantage. देखिए पॉलिटिकल एडवांटेज देने के लिए for a particular party और group by manipulating bound district boundaries. देखिए मैनिपुलेटिंग डिस्ट्रिक्ट बाउंड्रीज भी टर्म आ गया और यहाँ पर देखिए पॉलिटिकल एडवांटेज भी, एडवांटेज भी आ गया, ठीक है। एडवांटेज किसको देगा? पर्टिकुलर, एक पर्टिकुलर आपका क्या, क्या कहते हैं, पर्टिकुलर एक पार्टी के लिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका option number C is the correct answer. तो यहाँ पर गैरीमेंडरिंग का एक्सप्लेनेशन भी दिया गया है, एक बार देख लीजिएगा। यहाँ पर दो प्रिंसिपल है गैरी इसमें गैरीमेंडरिंग का, एक है क्रैकिंग और एक है पैकिंग। तो इसमें क्या क्या है आप लोग एक बार देख लीजिए। अब देखते हैं next question, question number 24, the invisible lines that demarcating the outer limits of territory under sovereign uh, jurisdiction uh, of a nation or state is called. देखिए यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा बाउंड्री। कैसा बाउंड्री होगा? यहाँ पर देखिए इनविजिबल लाइन बोला गया है जो कि डिमार्केट करता है outer limit of territory under the sovereignty jurisdiction, यानी जो पॉलिटिकल पावर होगा, लीगल पावर होगा, यानी सॉवरेंटी, ज्यूरिडिक्शन, ये सब चीज़ों के ऊपर जो बाउंड्री हो, यानी डिमार्केटिंग जो आउटलाइन होगा दोस्तों ये हो जाएगा बाउंड्री। तो ये आप यहाँ पर देखिए difference between the boundary and frontier, ठीक है। यहाँ पर आपको लिए ये भी लेके आए हैं कि बाउंड्री कौन सा है और कौन सी चीज़ को आप फ्रंटियर कहेंगे, आप लोग अच्छे से देख लीजिए क्योंकि एग्जाम में इस तरीके का क्वेश्चन आता है। तो देखिए बाउंड्री क्या है, ये boundary is a line usually well defined and controlled controlled by two state. Okay, एक क्या है, लाइन है, ठीक है, और फ्रंटियर क्या है, frontier is an area usually not well defined, not under full control of either state. ये दोस्तों एक जियोग्राफिकल एरिया है, ये दोस्तों किसी स्टेट का जो है फुल्ली कंट्रोल में नहीं रहता है, ठीक है। और ये जो फ्रंटियर कंसेप्ट दोस्तों ये पिछले ज़माने में यानी पुराना ज़माना जो था उस टाइम जो है ये पास्ट में ज़्यादा फोकस किया जाता था फ्रंटियर के ऊपर, और प्रेजेंट अभी तो है बाउंड्री, बाउंड्री के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाता है। प्रेजेंट टाइम जो है phenomena of, this is the phenomena of the present और this is the phenomena of past कह सकते हैं। देखिए यहाँ पर देखिए बाउंड्री का सेकेंड जो डिफरेंस है, देखिए एक थीन इनविजिबल इमेजिनरी लाइन है दोस्तों, याद रखिएगा थीन इनविजिबल और इमेजिनरी लाइन। और इस क्वेश्चन में देखिए इनविजिबल लाइन था ये टर्म, टर्म भी याद रखिए।
और फ्रंटियर क्या है दोस्तों, ये टेंजिबल ज्योग्राफिकल एरिया, टेंजिबल माने जो जिसे हम लोग देख सकते हैं, छू सकते हैं, ठीक है। और ये इमेजिनरी लाइन इनविजिबल, ठीक है। बाउंड्री दोस्तों इनर ओरिएंटेड है, यानी अंदर का जो है आपका चीज़ों को ज़्यादा डिमार्केट किया जाता है, और फ्रंटियर क्या है, आउटर ओरिएंटेड। देन बाउंड्री क्या है, सेपरेटिंग फैक्टर है। बाउंड्री एक स्टेट को दूसरे स्टेट से सेपरेट करता है, लेकिन फ्रंटियर क्या है, इंटीग्रेट करता है। और ये पॉलिटिकल और लीगल इन नेचर है, और ये जियोग्राफिकल और नेचुरल इन नेचर। आपका ये फ्रंटियर हो जाएगा जियोग्राफिकल नेचर। और ये फेनोमेना ऑफ द प्रेजेंट, और फ्रंटियर क्या होगा, phenomena of the past. Next question, question number 25, this is the last but not the least. देखते हैं क्वेश्चन क्या है। ये zone separating two states in which either state exercises the political control is called. देखिए यहाँ पर क्वेश्चन जो पूछा गया है, देखिए क्या पूछा गया है, जो एक जोन के बारे में इसमें क्वेश्चन में पूछा गया है जो कि सेपरेट करते हैं टू स्टेट को, इन व्हिच जिसमें neither state exercise the political power, किसी भी स्टेट का, ठीक है, दो जो स्टेट हैं जिसको सेपरेट कर रहे हैं जो चीज, ठीक है, तो उसमें क्या है, पॉलिटिकल कोई पावर नहीं है, पॉलिटिकल कंट्रोल नहीं है उस चीज के ऊपर। तो दोस्तों ये फ्रंटियर है बेसिकली। तो बाउंड्री के ऊपर ऊपर सॉवरेनिटी यानी पॉलिटिकल कंट्रोल होता है, लेकिन फ्रंटियर के ऊपर कोई भी पॉलिटिकल कंट्रोल नहीं होता है बेसिकली। और ये जियोग्राफिकल रीजन है जो, जो सेपरेट करता है टू स्टेट को, ठीक है, ये हो जाएगा आपका फ्रंटियर। ओके, आई होप कि आपको ये समझ में आया है डिफरेंस बिटवीन दी आपका क्या है बाउंड्री एंड फ्रंटियर। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो, नेक्स्ट पार्ट में हम लोग नेक्स्ट 25 सेट ऑफ क्वेश्चंस देखेंगे। तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thank you for watching this video, thanks a lot.